नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का पुनः एक बार फिर से स्वागत है। आज का टॉपिक है कि ऊष्मा और टेम्परेचर, मतलब कि हीट और टेम्परेचर, ऊष्मा और तापमान, ये होता क्या है और इसमें अंतर क्या है। दोस्तों, मेरे एक दोस्त ने कमेंट किया था कि सर इसमें बहुत परेशानी हो रही है ऊष्मा और तापमान को समझने में, तो मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। दोस्तों, इसमें आपको भी बहुत कम कंफ्यूजन होते रहता है बहुत समय तक, क्योंकि मैं भी इसी लाइन से गुजरा हुआ हूँ तो मुझे पता है। तो दोस्तों, आप ये कंफर्म कर लीजिए कि आज हीट क्या होता है और टेम्परेचर क्या होता है। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे ऊष्मा, हीट के बारे में। तो हीट जो होता है ये एक एनर्जी के प्रकार होती है, यह एक प्रकार की ऊर्जा होती है। ठीक, हीट जो होता है एक प्रकार का ऊर्जा होता है और तापमान टेम्परेचर यह ऊर्जा को मापने का एक मापन है। अगर आपको समझ में नहीं आया तो एग्जाम्पल देखिए। मान लीजिए एक बर्तन में आप पानी को गर्म कर रहे हैं, ठीक, तो आप गर्म कर रहे हैं तो आप गैस को जलाएंगे। गैस के जो लौ होती है, जो आग होती है, उससे इसको ऊष्मा मिल रही है। तो जो आप इसको हीट दे रहे हैं ना, जो आप इसको लौ दे रहे हैं, वो आपका ऊर्जा है। इससे इसको ऊर्जा मिल रही है, ऊष्मा मिल रही है, जिसके कारण यह हीट हो रहा है। और ये कितना हीट हुआ यह टेम्परेचर है। जितना हीट हुआ हमको थर्मामीटर डालते हैं पता चल जाता है। तो ये कितना हीट है यह टेम्परेचर से पता चलता है। मतलब ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जो इसको हम दे रहे हैं, और ये कितना गर्म हुआ, इसका कितना टेम्परेचर है, यह पता चलता है हम जब इसको थर्मोमीटर से मापते हैं तब। तो आज कंफर्म हो गया कि यह जो होता है यह एक प्रकार की ऊर्जा होती है जो ऊष्मा होती है, और जो तापमान होता है वो ऊर्जा को मापने का एक मापन होता है, एक इकाई होती है। ठीक, अब देखिए इसका डिफरेंस क्या हो दोनों में। देखिए, हीट द्वारा कार्य करने की क्षमता होती है, मतलब कि अगर आप इसको हीट दे रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो कार्य होगा, जैसे कि गर्म हो रहा है तो कुछ ना कुछ तो वर्क होगा इस पे। टेम्परेचर में कार्य करने की क्षमता नहीं होती है, क्योंकि आप इसमें तो सिर्फ मापते हैं कि कितना गर्म है कितना ठंडा है, तो इससे इसमें कार्य करने की क्षमता नहीं होती है। इसकी जो यूनिट होती है वो जूल होती है, JOULE, joule, जे से इसको डिफाइन करते हैं। और जो टेम्परेचर की यूनिट होती है वो केल्विन होती है, के से डिफाइन करते हैं।
ठीक, इसमें सेल्सियस भी आता है और केल्विन भी आता है। अगर आपको सेल्सियस केल्विन में जो है रिलेशन पढ़ना है तो मैंने एक वीडियो बनाया हूँ जो कि आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, सेल्सियस और केल्विन में क्या रिलेशन है। ठीक है दोस्तों, अब तीसरा देखिए इसमें डिफरेंस कि जिस हीट को हम जिस यंत्र से मापते हैं उसे बोलते हैं हम लोग कैलोरीमीटर। इसको कैलोरीमीटर से मापते हैं, जबकि जो टेम्परेचर होता है उसको हम लोग मापते हैं थर्मामीटर से। ठीक, तो दोस्तों I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। मैं एक बार फिर से बता दे रहा हूँ कि आप अगर पानी को गर्म कर रहे हैं तो इसको गैस पे रखे हुए हैं तो गैस से जो लौ निकल रहा है वो आपको उस हीट जो निकल रहा है वो हीट है। तो जो हीट होता है वो एक ऊर्जा के प्रकार है, मतलब इसको हम ऊर्जा दे रहे हैं, और जब हम इसको ऊर्जा दे रहे हैं तो ये कितना हीट हुआ, कितना हीट हुआ इसको हम मापते हैं। ठीक, तो जो मापने का जो प्रक्रिया होती है वो मतलब कितना हीट है वो हम लोग मापते हैं। ऊर्जा जब इसको दिए तो ये कितना हीट हुआ ये हमको टेम्परेचर से पता चलता है। ठीक है दोस्तों, इसमें जो डिफरेंस है वो है कि हीट द्वारा कार्य करने की क्षमता होती है, लेकिन टेम्परेचर में नहीं होता है कार्य करने की क्षमता, क्योंकि ये सिर्फ मापने की इकाई होती है। इसका यूनिट जूल हो गया, इसका यूनिट केल्विन हो गया, ये इसको हम लोग कैलोरीमीटर से मापते हैं, इसको हम लोग थर्मामीटर से मापते हैं। तो दोस्तों I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कहीं कंफ्यूजन है तो हमारे कमेंट बॉक्स में दीजिए। अगर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहा तो फिर मैं फिर से एक वीडियो बनाऊंगा जिससे आप लोग समझने में आसानी होगी। और हाँ, अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि सभी नए अपडेट आपको मिलता रहे और आप रेगुलर स्टडी करते रहें। Thank you.